Good morning everyone. तो फिर से baba जी आ गए हैं सुबह 8 बजे आपको बिस्तर से उठाने के लिए, आपको नींद से जगाने के लिए, और शुरू करते हैं अपने आज के टारगेट को। और आज का हमारा टारगेट है magnetic effect of current and magnetism, यानी कि ये दो चैप्टर हो गए हमारे, चैप्टर नंबर 4, चैप्टर नंबर 5 और EMI यानी कि चैप्टर नंबर 6। आज आपको ये तीन चैप्टर करने हैं। इन तीन चैप्टरों के पहले जो टाइम मैंने आपको दिया है, जो Champion Schedule मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको दे रखा है, सबसे पहले जो अपन ने 5 चैप्टर्स पढ़ रखे हैं उनके फॉर्मूलाज एक बार रिवाइज कर लो। अब आप में से कई लोग ये सोच रहे होंगे कि baba जी आप फॉर्मूले फॉर्मूले की बातें क्यों करते हो बार बार। इसीलिए कर रहा हूं क्योंकि इस बार हमें है एमसीक्यूज, और एमसीक्यूज में जो मेरा प्रेडिक्शन है वो ये कहता है कि बहुत सारे questions ऐसे होंगे जो डायरेक्ट फॉर्मूला बेस्ड हो सकते हैं। उसके लिए आपको फॉर्मूलाज पता होना चाहिए और ये फॉर्मूलाज आपको न्यूमेरिकल में भी हेल्प करते हैं। तो एक पंथ दो काज, एमसीक्यू भी सॉल्व हो रहे हैं और अपने न्यूमेरिकल्स भी सॉल्व हो रहे हैं। ये दोनों चीजें अपनी पर्पस सॉल्व हो रहे हैं अगर हम फॉर्मूला कर लेते हैं तो। इसीलिए सबसे पहले उठते से ही फॉर्मूले को रिवाइज करो, नंबर 1। उसके बाद जो शेड्यूल में दिया हुआ है वैसा ही एज it is follow करते चले जाओ। अगर आज आप फॉलो करते हो तो दोस्तों आज 2 मार्च के एंड तक आपके 8 चैप्टर्स हो चुके होंगे और बहुत बड़ा पार्ट चंक जो है मोर देन 50% आप कवर कर चुके हो। और इतना कॉन्फिडेंस काफी है क्योंकि बचे हुए दिनों में बचे हुए जो 6 चैप्टर्स हैं वो ही कवर करने हैं और ये गैप बहुत काफी है, सफिशिएंट है। अब कुछ लोगों के ये कमेंट्स हैं कि baba जी हमने पहले दिन का फॉलो नहीं कर पाए, या baba जी आपका वीडियो हमको बहुत लेट मिला, अब हम क्या करें। तो यार अब आपको क्या करना है ना, आपको पहले तो कमेंट में बताओ कि आप किस पोजीशन पर हो, क्योंकि अब हर बंदे के लिए डिमांड और रिक्वायरमेंट अलग है। सो हमारा ऐप डाउनलोड करो, ऐप डाउनलोड कर कर चैट सेक्शन में आओ और वहां पर अपनी डिफिकल्टी को पोस्ट करो। मैं पर्सनली आपको उस डिफिकल्टी का आंसर दूंगा कि यार इतना नहीं पढ़ा था तो अब कैसे तुमको कवर करना है, क्योंकि यहां पर एक जनरल strategy नहीं बन सकती है। हो सकता है किसी ने पहले दिन का फॉलो नहीं किया था, दूसरे दिन का फॉलो किया था, हो सकता है किसी ने अभी तक कुछ भी फॉलो नहीं किया है। तो क्या करना है, कैसे करना है, ये baba जी आपको डायरेक्ट बताएंगे। डाउनलोड करो physics baba का ऐप, अपने क्वेश्चन को पोस्ट करो, नीचे मोबाइल नंबर दिया है, कॉल लगाओ, हम आपके questions के आंसर देने के लिए ही बैठे हैं यहां पर दोस्तों। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, यानी कि कल सुबह 8 बजे, और लाइव क्लास में शाम को आना बिल्कुल मत भूलना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए baba जी की तरफ से जय हो।